वैसे मैं ये नहीं बोलूँगा कि आपको बहुत बड़ा रिस्क लेना है, कम से कम इतना तो रिस्क ले ही सकते हो कि मैं आज जो भी कहूँगा उसे पूरे दिल और दिमाग से सुनो और उसे कहीं ना कहीं अपने दिमाग के अंदर डाल दो कि लाइफ में कुछ ना कुछ बड़ा करना है, चाहे जो भी हो जाए मुझे कुछ ना कुछ बड़ा करना है। वैसे बहुत सारे लोग ऐसा होंगे जो इतना भी आज रिस्क नहीं लेंगे और यहीं से मेरी बातों को छोड़कर चले जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को केवल फनी वीडियो देखना पसंद है, फालतू का टाइम पास करना है। आज बहुत सारे लोग यूट्यूब पर Motivational Video बनाते हैं, लेकिन उसे बहुत कम लोग देखेंगे, क्योंकि हम सबको कुछ ऐसा नहीं चाहिए कि जिंदगी बदल जाए या फिर आपको कुछ नया सीखा पाए। बस आपको कुछ टाइम के लिए वो फालतू के जोक्स पर हंसी आएगी, कुछ टाइम के लिए वो फालतू की बातें अच्छी लगेंगी। सफलता कभी भी मार्कशीट देखकर नहीं आती। अगर आप लगातार मेहनत करते हैं तो सफलता के शिखर तक आप आराम से पहुंच जाओगे। आजकल के जो भी लोग हैं उन्हें केवल motivational स्टोरी सुनना या फिर उसको पढ़ना पसंद है। मुझे भी अच्छा लगता है कि आप Motivational Speech स्टोरी को सुनते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन आप कभी भी उसे अमल में क्यों नहीं लाते? सबसे ज़रूरी है कि आप अगर किसी अच्छी चीज़ को देखो या फिर किसी अच्छी चीज़ को पढ़ो तो उसको अमल में लाओ, उसे लाने में आलस क्यों करते हो? यार खुद ही सोचो, क्या कोई पेड़ एक ही दिन में बड़ा हो जाता है? क्या नहीं ना। उसको टाइम लगता है, सालों लग जाते हैं, तब जाकर उसमें फल आते हैं। और अगर आज के लोगों की बात करूँ तो वो केवल एक ही झटके में success होना चाहते हैं, वो कोई रिस्क लेना ही नहीं चाहते हैं। वो सोचते हैं कहीं ना कहीं से कोई आसान रास्ता निकल आए कि ऐसे पैसे कमाने हैं और बिना कुछ देखे उसमें कूद जाएंगे। ऐसा क्यों होता है? अगर तुम्हें सफल होना है तो रिस्क लेना होगा। जब तक तुम रिस्क नहीं लोगे तब तक तुम सफल कैसे हो पाओगे? सोचो, कोई भी चीज होने में टाइम लगता है या फिर कोई भी चीज को करने के लिए तुम्हें कुछ ना कुछ इनपुट तो देना ही पड़ेगा, तभी उसका कुछ आउटपुट निकलेगा। अगर लाइफ में डरते रहोगे तो फिर लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाओगे। इसीलिए अगर success पाना है तो रिस्क लेना ही पड़ेगा। आप लोग तो हरिवंश राय बच्चन को तो जानते ही होंगे, इनकी एक छोटी सी कविता है जिनमें वो कहते हैं कि तू ना थकेगा कभी, तू ना रुकेगा कभी, तू ना मुड़ेगा कभी, कर शपथ, कर शपथ, कर शपथ। वैसे ये बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, छोटी सी लाइन है, मुझे उम्मीद है कि आप इसमें से समझेंगे कि तू ना रुकेगा कभी, तू ना थकेगा कभी, तू ना मुड़ेगा कभी, बस तुम्हें अपने जिंदगी में चलना है। हर इंसान के पास सफल होने के लिए एक मास्टर प्लान होता है, आपके पास भी होगा, लेकिन वो कहीं ना कहीं अंदर से डर लग रहता है कि ये होगा या नहीं होगा। और साथ में ऐसा भी होता ही कि जो मास्टर प्लान होता है वो हम किसी के साथ शेयर तो नहीं करते ताकि कोई दूसरे सफल ना हो जाते। हमारे माइंड के केवल एक ही चीज़ चलती है कि अगर मेरे पास कोई बहुत अच्छा प्लान है और मैं उसको शेयर नहीं करूंगा, ना ही अपने दोस्तों के साथ ना ही किसी और इंसान के साथ, क्योंकि कहीं उसने कॉपी कर लिया तो वो सफल हो जाएगा। अगर ऐसा आप सोच रहे हो ना तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ आज तक मैंने नहीं देखा। सफल इंसान वो होता है जो रिस्क लेकर कुछ अलग करता है। अपने दोस्तों के साथ आप बात कर सकते हो, आप इस टॉपिक पर क्या पता जो पता नहीं है आपको वो उसको पता हो। हर एक चीज में इंसान परफेक्ट नहीं होता। आपके पास जो भी प्लान है वो दूसरों के साथ डिस्कस करना ही होगा। आप पूरा मत बताओ, थोड़ा थोड़ा बताओ, क्या पता वहां से आपको और ज्यादा आइडिया मिले, उससे क्या हो जो आपके पास मास्टर प्लान है वो और परफेक्ट बन पाए। वैसे बहुत ज़रूरी होता है खुद पर आत्मविश्वास होना। सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर आपको सफलता हासिल करना है तो आपको सबसे पहले खुद पर भरोसा करना होगा, आत्मविश्वास बढ़ना होगा। अगर आत्मविश्वास नहीं होगा तो आप रिस्क नहीं ले पाएंगे और जब तक आप रिस्क नहीं ले पाएंगे तब तक आप सफल कैसे हो पाएंगे? कोई भी नहीं हो पाएगा। सफल लोगों में एक अलग ही आत्मविश्वास झलकता है। वैसे बहुत सारे लोगों की बायोग्राफी पढ़कर आप देख सकते हो कि वो लोग अपने जिंदगी में कहां से कहां तक पहुंचे हैं और कैसे पहुंचे हैं। जाहिर है कि वो एक अलग ही इंसान थे, वो खुद में एक ऐसा इंसान थे जो खुद पर इतना भरोसा रखते थे कि अगर कोई गलत डिसीजन भी ले लिया जाए तो वो उसको और अच्छी तरीके से सुधार लेंगे। ये होगा है आत्मविश्वास। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतना डरते हैं कि सफल होने के बाद भी उनके अंदर आत्मविश्वास नहीं आता और आखिरकार वो फिर से डूब जाता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनमें पहले से ही होता है, आपके अंदर भी आत्मविश्वास है। हर एक इंसान के अंदर आत्मविश्वास होता ही है, उसे जानो पहचानो और फिर आगे बढ़ो। हमें रिस्क लेने से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि पूरे आत्मविश्वास के साथ रिस्क लेकर सफलता के रास्ते पर चलना चाहिए। आत्मविश्वास के बल पर ही आप सफलता को हासिल कर सकते हो। सोचिए, अगर आपको खुद पर भरोसा ही नहीं होगा तो जिंदगी में आगे कैसे बढ़ेंगे। इसीलिए सबसे पहले खुद पर भरोसा करना सीखो और दिमाग से नहीं दिल से सोचो।
कभी-कभी आपको लगता ही कि दिमाग से जो भी फैसले लेंगे वो सही लेंगे क्योंकि वो फैसले सोच कर लिए होंगे, लेकिन अगर वही आपने दिल से फैसला लिए होंगे तो वो आपके इमोशन के साथ जुड़े होंगे और वो जो भी चीज़ आपने सोचे होंगे उसके पूरे होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप दिमाग की सुनोगे तो आप कभी भी सही निर्णय नहीं ले पाओगे, वो कहीं ना कहीं हाँ या तो ना, यही दोनों में फंसा रहेगा। ये हम नहीं कर सकते या ये हम नहीं कर पाएंगे, ऐसी चीज़ों में फंस जाएंगे। वैसे ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वैज्ञानिक ने प्रूफ करके दिखाया है कि जब भी हम दिल की सुनते हैं तो हमारा निर्णय एकदम सही होता है। दरअसल जो भी हमारा मन चाहता है वो दिमाग नहीं चाहता, लेकिन वो दिल चाहता है। और सबसे ज़रूरी बात, दिमाग आपको कभी भी रिस्क लेने को नहीं कहेगा। सोचिए, आप जो भी चीज़ दिमाग से सोचते हो तो पहले ना ही जवाब आएगा, वो रिस्की होगा, क्योंकि दिमाग को बहुत ही ज़्यादा डर लगता है, हर एक चीज़ का डर लगता है कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, कब हो पाए, और दिमाग डरता है कि कहीं फेल ना हो जाए। दिल ऐसा नहीं सोचता, दिल बस हमारे मन की सुनता है। इसीलिए अगर आप सफल होना चाहते हो तो दिमाग की नहीं बल्कि दिल की सुनो। दिल हमें सही रास्ता दिखाएगा क्योंकि वही वो चीज़ है जो आपके इमोशन के साथ जुड़ी हुई है। दिल हमें सही रास्ता दिखाता है, दिल हमें सही रास्ता दिखाएगा। रिस्क लेने में दिल कभी करता नहीं, वो निडर है। आपको जब भी कोई बड़ा रिस्क लेना हो तो एक बार अपनी दिल को सुन कर देखो। कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले एक बार अपने इमोशन के साथ सोच कर देखना कि क्या ये करना सही रहेगा या फिर ये करना गलत रहेगा। आपको दो ही चॉइस मिलेगी और दोनों में से एक ही चूज करना पड़ेगा, हाँ या ना, तभी आपका फैसला एक सही दिशा में जाएगा। वैसे भी रिस्क लेने से पहले आपको एक प्लानिंग बनाना होगा, एक परफेक्ट प्लानिंग बनाना होगा। जब कभी भी आपको एक बड़ा लक्ष्य तय करना हो या फिर कोई बड़ी चीज़ को हासिल करनी हो तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक अच्छी सी प्लानिंग करनी होगी। जिस तरह से कोई भी लक्ष्य बिना प्लानिंग के पूरा नहीं हो सकता, उसी तरह अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो भी एक प्लानिंग ज़रूर बनाइए। मान लो अगर कहीं आप पैसे डाल रहे हो तो अगर डूब जाते हैं तो वो कहाँ से निकालेंगे वो भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपने रिस्क ले लिया और इसकी कोई भी प्लानिंग नहीं है तो ये निश्चित है कि आपका फ्यूचर खतरे में है और आप फ्यूचर में अपने गोल से भटक ही जाएंगे और आपका मेन टारगेट अधूरा रह जाएगा। इसीलिए सफलता के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप किसी काम को शुरू करने से पहले और रिस्क लेने से पहले पूरी प्लानिंग बना लीजिए और फिर अपने गोल्स को पाने के लिए अपनी जी जान लगा दीजिए, दिन रात एक कर दीजिए और फिर अपने सपने को पा लीजिए।
जो भी गोल है उसे पूरा करने के लिए एक परफेक्ट टाइम सेट कर लीजिए और ये तय कर लीजिए कि आपको उस टाइम तक अपने गोल को पा ही लेना है, चाहे जो भी हो जाए। अगर आप हार भी जाओ ना तो भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि आपने अपने गोल को पाने के लिए कम से कम रिस्क तो लिया, दिन रात मेहनत तो किया। दूसरे लोग ऐसे ही सोच कर छोड़ देते हैं बिना मेहनत किए बिना ही। अगर आप पूरी प्लानिंग के साथ मेहनत करते हैं तो आपका सपना ज़रूर पूरा होगा। इसीलिए अगर आपका लक्ष्य बड़ा है तो उसे आप कई छोटे छोटे भागों में बांट लो, उसके छोटे छोटे पार्ट कर लो और अपनी टाइमिंग को पूरी तरह से सेट कर लो। और अब अगर आपने रिस्क लिया तो आप कभी फेल नहीं होंगे, क्योंकि आपके पास एक फुल प्रूफ प्लान था। और वैसे भी मैं यही कहता हूँ कि बड़े सपने देखो और परफेक्ट गोल बनाओ।